दोस्तों, मेरे WhatsApp में एक प्रॉब्लम हो गया है। जब भी मैं WhatsApp में कोई भी स्टेटस लगाता हूं तो वो ऑटोमेटिकली मेरे Facebook story में भी शेयर हो जाता है। जैसे एग्जांपल के लिए मैं आपको दिखा देता हूं, इस फोटो को हमने सिलेक्ट कर लिया है। इसके बाद जैसे ही इसे अपने WhatsApp status में लगाते हैं तो आप देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है status send and share to Facebook story. अब मैं आपको Facebook ओपन करके भी दिखा देता हूँ। आप देख सकते हैं यहाँ से ये फ़ोटो मेरे स्टोरी में भी लग गया है। अब प्रॉब्लम तब आती है जब आप कोई पर्सनल फ़ोटो सिर्फ आप अपने WhatsApp फ्रेंड को ही दिखाना चाहते हैं और वो गलती से Facebook story में भी शेयर हो जाता है, जिससे सब कोई आपका पर्सनल फ़ोटो देख लेगा। तो आज is video में मैं आपको इसी प्रॉब्लम का सोलूशन बताने वाला हूं कि कैसे आप WhatsApp और Facebook को Unlink कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूं कि आखिर ये प्रॉब्लम क्यों आ रहा है। तो दोस्तों, ये कोई प्रॉब्लम नहीं है, WhatsApp का ये फीचर है जिससे आप अपने Facebook अकाउंट को अपने WhatsApp अकाउंट में लिंक कर सकते हैं। इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया है, अगर आपको देखना है तो आप उस वीडियो पे जाके देख सकते हैं। अब आइए मैं आपको बताता हूँ कि आपको इसे Unlink कैसे करना है। इसके लिए सबसे पहले आपको WhatsApp को ओपन कर लेना है, उसके बाद अपडेट्स पे क्लिक कर लेना है। अब यहाँ पे जितने भी स्टेटस है वो यहाँ से दिखाई देंगे। अब आपको इस थ्री डॉट पे क्लिक कर लेना है और स्टेटस प्राइवेसी पे क्लिक कर लेना है। अब यहाँ पे आप देखिए मेरा Facebook का नाम शो हो रहा है। अब जैसा कि मैंने बताया था कि मैंने Facebook और WhatsApp को लिंक करके रखा है, इसीलिए मेरा इस तरह का प्रॉब्लम दे रहा है। तो सिंपली आपको इस पे क्लिक कर लेना है। इस पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे लिखा हुआ है always share to Facebook story, यानी कि जो भी हम WhatsApp status में लगाएंगे वो हमारे Facebook story में भी शेयर हो जाएगा। तो अगर आप नहीं चाहते हैं कि आपका WhatsApp status Facebook story में शेयर हो तो आपको सिंपली इस पर क्लिक करके इसे बंद कर देना है। इसके बाद हम सिंपली बैक कर लेते हैं। अब आइए मैं आपको फिर से कोई भी एक फोटो को WhatsApp status में शेयर करके दिखाता हूँ। जैसे इस फोटो को हमने यहाँ से शेयर कर दिया है, अब आप देख सकते हैं ये हमारे WhatsApp status में लग गया है। अब यहाँ पे देखिए Facebook का ऑप्शन शो हो रहा है। इस पे अगर आप क्लिक करेंगे तभी ये Facebook story में शेयर होगा, नहीं तो ये सिर्फ आपके WhatsApp status में ही लगा रहेगा। एक बार मैं आपको Facebook ओपन करके भी दिखा देता हूँ कि अभी हमने जो फोटो WhatsApp status में लगाया है वो Facebook story में नहीं लगा है। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप अपने WhatsApp status को Facebook story में लगाना चाहते हैं या नहीं। अगर लगाना चाहते हैं तो सिंपली आपको Facebook पे टैप कर देना है, जिसके बाद आपका ये स्टेटस Facebook story में भी लग जाएगा। तो अब हमारा फोटो Facebook story में भी लग गया है। मैं यहाँ से Facebook ओपन करके भी दिखा देता हूँ। आप देख सकते हैं यहाँ से हमारा जो WhatsApp status था वो Facebook में भी लग गया है। तो पहले हमारा ऑलवेज शेयर था, यानी कि जो भी हम स्टेटस में लगाएंगे वो ऑटोमेटिक Facebook story में लग जाएगा, लेकिन उसको हमने हटाकर मैनुअली कर दिया है। आपको अगर लगाना है तो Facebook पे टैप कीजिए, नहीं लगाना है तो मत कीजिए, सिर्फ आपका स्टेटस WhatsApp में ही रहेगा। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि आपका Facebook अकाउंट WhatsApp से Unlink हो जाए तो इसके लिए आपको वापस से इस थ्री डॉट पे क्लिक कर लेना है, स्टेटस प्राइवेसी में जाना है।
और Facebook और नीचे जो नाम लिखा हुआ है इस पर आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद disable status sharing to Facebook इस पर आपको क्लिक कर लेना है और यहाँ से फिर से डिसेबल पे क्लिक कर देना है, जिससे आपका Facebook अकाउंट WhatsApp से सेपरेट हो जाएगा। तो इस तरह से आप अपने WhatsApp और Facebook अकाउंट को Unlink कर सकते हैं।